डेली टाइम फ्रेम की सिर्फ एक कैंडल सब कुछ बताती है, सब कुछ। आपको ट्रेड कहाँ से करना है, आपको किस दिशा में ट्रेड करना है, बशर्ते कि उस कैंडल को फाइंड करना और उस कैंडल से रीडिंग करना आती हो। आगे की वीडियो में हम लोग इस एक कैंडल के ऊपर ही सारी डिस्कशन करेंगे, कैसे हम उस एक कैंडल को फाइंड करेंगे एंड ओवरऑल एनालिसिस कैसे करेंगे, उसके अंदर वॉल्यूम्स का यूज़ कैसे होगा, आज का जो ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है उसमें उस कैंडल का क्या, क्या किस तरह से हमने यूज़ किया है, एक एक चीज़ हम लोग देखेंगे। जैसे यहाँ पर देखो, जनरली एक लगातार लोअर लो लोअर हाइस लग रहा है, प्राइस एक सपोर्ट बना रहा है, उसको ब्रेक कर रहा है, फिर से एक सपोर्ट बन रहा है, फिर ब्रेक हो रहा है, फिर एक सपोर्ट बन रहा है, फिर ब्रेक हो रहा है। और एक चीज़ हमने आपको बताई थी कि जब प्राइस आपका आपके बनाए हुए सपोर्ट पर आए और वहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो जाए तो ये एक तरह के सपोर्ट पर सपोर्ट्स के कन्फर्मेशंस होते हैं। अभी भी हम निकले नहीं, करीब हाफ टारगेट ही कंप्लीट हुआ है और हाफ से ज़्यादा का टारगेट, हाफ टारगेट लगभग बचा हुआ है। सो हम वेट करेंगे, अभी फ़िलहाल तो हम वेट करें। इस वक्त का जब ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं, अ, करीब 191 क्वांटिटीज़ का ऑर्डर हमने इसके अंदर लगाया है। Three one forty two point seventy five पर ही ऑर्डर भी लगाया था और three one forty two point seventy five पर ही सारा ऑर्डर हमें मिल भी गया था इसके अंदर से। आज मोमेंटम पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ के अंदर से है। काफ़ी दिन से हम इसको वॉच करें, करीब 11,300, 11,400 के आसपास का प्रॉफिट अपना इसके अंदर का चल रहा है। अ, करीब 3 या 4 दिन पहले एक मदर कैंडल बनी थी। इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट हुआ था लोअर वॉल्यूम्स के साथ में और आज प्राइस उसी अपनी मदर कैंडल की रेंज के अंदर आई। तो हमारे लिए आज जो इंपॉर्टेंट कैंडल थी वही वाली कैंडल थी। उसे एक कैंडल के ऊपर एक डीप डिस्कशन अभी हम लोग करेंगे। जनरली होता है क्या है ना कि प्रॉफिट हो, काफ़ी पहले भी ब-, कई बार हमने ये बात आपको बताई कि जब प्रॉफिट होता तो निकल जाते हैं, प्रॉफिट कम लेते हैं, लॉस ज़्यादा करते हैं और ये चीज़ धीरे धीरे करके वो इंक्रीज़ ही होती चली जाती है, प्रॉफिट कम लॉस ज़्यादा, प्रॉफिट कम लॉस ज़्यादा। अब यहाँ पर देखो जैसे अपना प्रॉफिट चल रहा है, हम चाहें तो निकल जाए, अंदर से मन में आता भी है, शुरुआती फेज़ में आता था कि 11,000 10,000 का प्रॉफिट चल रहा है, चलो निकल जाते हैं, अभी टारगेट नहीं मिला लेकिन एग्जिट प्लान करने लगते थे। लेकिन अभी नहीं, धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते ये चीज़ हैबिट में आ जाती है कि या तो टारगेट या स्टॉप लॉस, बीच में तो निकलना ही नहीं है, बीच में निकला ही नहीं जाता, रास्ता ही नहीं होता कोई निकलने का, या तो एंट्री या स्टॉप लॉस। बीच में अगर निकलना है तो फिर उसको ब्रोकर को निकालने दो कि लास्ट तक आपने वेट किया, नहीं टारगेट मिला, ना ही स्टॉप लॉस हिट हुआ, तो चलो बीच में निकल जाओ। ऑर्डर बुक ओपन करेंगे, ऑर्डर बुक में देखिए कोई भी हमने एग्जिट का ऑर्डर नहीं लगाया, 191 क्वांटिटीज़ को शॉर्ट किया, स्टॉप लॉस हमने लगाया 3158.45 पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा करके हम यहाँ तक वेट करेंगे। अब स्टॉप लॉस लगाना भी कंपलसरी है। अब आज आप देखो जो स्टॉप लॉस और एंट्री के बीच की दूरी है करीब पंद्रह रुपये सत्तर पैसे के आसपास है। अब पंद्रह रुपये सत्तर पैसे, क्योंकि हमारा रिस्क तो फिक्स है, 3000 का ही रिस्क लेना है, अभी जो भी प्रॉफिट चले 3000 के रिस्क से ही अपना चल रहा है।
तो थ्री थाउजेंड को हम डिवाइड कर देंगे फिफ्टीन रुपीज़ सेवेंटी पैसे से, तो क्वान्टिटीज़ कितनी आएगी वन नाइन्टी वन, कुछ कम ज़्यादा नहीं, वन नाइन्टी वन क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है। हम चाहें तो दो सौ क्वान्टिटी भी लगा सकते हैं, हम चाहे तो ढाई सौ भी, लेकिन जो रिस्क रहेगा हमारा, जिसको हम मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग फिक्स मानते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही हमारे स्टॉप लॉसेस भी लगेंगे और क्वांटिटी भी वैसे लगेंगे, कुछ कम ज़्यादा नहीं, जितना पॉकेट अलाउ करे। अगर आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है कि हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाओ तो हंड्रेड का ही लगाओ, उसको एक सौ दस, एक सौ बीस, डेढ़ सौ, दो सौ मत करो, वरना डर यहीं से पैदा होता है। जो होता है कि साइकोलॉजी हमारी अच्छी नहीं है या ट्रेड के अंदर हमें फियर लगता है, ग्रीड होने लगते हैं, कभी-कभी ग्रीडीनेस आने लगती है। ये सब शुरुआत यहीं से होती है कि जितना पॉकेट अलाउ करे खुद को चेक कर लो, जितना पॉकेट अलाउ करिए उतना आप रिस्क लो, उससे ज़्यादा मत लो। आप देखो कि आपकी काफ़ी सारी समस्याएं तो यहीं से ख़त्म हो जाएंगी। सो थैंक्स एंड अभी देखिए सीधे चार्ट्स पर चलेंगे और एक एक चीज़, एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। ओवरऑल अपनी एनालिसिस क्या है एंड जो मेथड्स अभी हम आज के दिन आपको बताएंगे रीड करने के ना, उसको जितना ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट करोगे, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा उसकी प्रैक्टिस करोगे, उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। एक बात याद रखिएगा, अभी जो भी चीज़ें हम बताएंगे ना, इसके पीछे का पर्पस क्या है, हम लोग एक्चुअली क्या फाइंड करना चाहते हैं। किसी भी तरह की रीडिंग्स हम कर लें, कोई भी एनालिसिस कर लें, हमें जस्ट हमारे एक पॉइंट ऑफ एक्शन चाहिए होता है। अभी पॉइंट ऑफ एक्शन क्या करता है, इसकी हेल्प से हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि अगर किसी पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर हमें एग्जीक्यूशन करने हैं या किसी भी तरह का एक्शन लेना है तो वो हम इस एक पॉइंट से ही लेंगे। ये नहीं है कि यहाँ मन किया इधर भी कर लिया, इस प्राइस पर मन किया यहाँ भी कर लिया, इस प्राइस पर मन किया यहाँ पर, नहीं। हम अपने पॉइंट ऑफ एक्शन फाइंड करने के पीछे का जो पर्पस रखते हैं कि एक ऐसी जगह हमें मिले जहाँ से हम एग्जीक्यूशंस कर पाएँ। दूसरी लैंग्वेज में हम इसे कह सकते हैं कि हमारी मास्टर कैंडल, तो वो एक कैंडल में डिफाइन करनी है। अब अपने पॉइंट ऑफ एक्शन को फाइंड करने के लिए हमें दो तीन टूल्स की ज़रूरत पड़ती है जिससे कि हमें खुद ही निकालना होता है। जैसे कि सबसे पहला तो कोई रेजिस्टेंस और सपोर्ट एरिया, इसमें कई बार हमारे काम आ जाता है लाइफ टाइम हाई। दूसरी चीज़ होती है, कई बार हम क्लास में भी इसको बताते हैं कि आंख बंद करो, आंख बंद करके एक ऐसा एरिया इमेजिन करो जहां पर प्राइस अगेन एंड अगेन जा रहा हो, नीचे की तरफ गिर जाए, फिर से टच हो, फिर नीचे गिर जाए, फिर टच हो, फिर नीचे गिर जाए, ठीक है। अगेन यहाँ पर टच हो, फिर ऊपर चला जाए, यहाँ टच हो, फिर ऊपर चला जाए, फिर से टच हो, फिर ऊपर चला जाए। अब ये तो हो गई आइडियल कंडीशन। जब हम लोग लाइव मार्केट में काम करने जाते हैं तो क्या होता है, हम सपोर्ट एरिया डिफाइन कर रहे हैं, बट वो सपोर्ट एक्चुअली पता है कैसा बनता है कि ये देखिए यहाँ पर आएगा और ये नीचे गिर जाएगा, फिर से फिर से नीचे की तरफ। मतलब एक एग्जैक्ट सपोर्ट जब आप फाइंड करोगे तो आपको उसमें बहुत सारे बग्स दिखाई पड़ेंगे। जो भी टैलेंट की ज़रूरत हमें पड़ेगी वो उन बग्स को फिल करने में है, और जो इन बग्स को फिल कर लेगा वो बहुत अच्छे एरियाज निकाल ले जाता है, बहुत अच्छे पॉइंट ऑफ एक्शंस निकाल करके ले जाता है। कुल मिलाकर के ये बनता है डेली टाइम फ्रेम एनालिसिस। सबसे पहला तो हमने लिख दिया आपको कोई भी एक रेजिस्टेंस या फिर एक सपोर्ट एरिया आप निकाल लो। दूसरा, इसे कंफर्म करने के लिए या फिर इसे और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम लोग कुछ फिक्स्ड फॉर्मेशंस को देखते हैं। ओके, फिक्स्ड फॉर्मेशन के बाद में आता है नेकेड आइज एनालिसिस हो गई या फिर आपका प्राइस रीडिंग थ्रू हाई या फिर लोज, इसके अकॉर्डिंग आप निकाल दो। अब जैसे एक रेजिस्टेंस एरिया हो गया, हमें मालूम है कि रेजिस्टेंस से अगर price again and again down side की तरफ गिर रहा है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि वो उस दिन भी गिर सकता है जिस दिन हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। दूसरा, अगर प्राइस हमारा लाइफ टाइम हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो लाइफ टाइम हाई से भी प्राइस को नीचे की तरफ गिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसके बाद में अगर हम अपनी कुछ फिक्स्ड फॉर्मेशन का यूज़ करें तो भी काफ़ी हेल्प हमको मिलती है। फिक्स्ड फॉर्मेशन का मतलब जैसे डिक्रीजिंग या Falling Rose, अभी थोड़ी देर में आगे चल करके हम आपको क्लियर करेंगे। अभी जो सिनेरियो हम आपको समझाएंगे उस सिनेरियो को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। जैसे कि हमारे पास एक मदर कैंडल है, यहाँ पर वॉल्यूम का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होगा। जो फर्स्ट वाली कैंडल है इसकी वॉल्यूम कम रहेंगी जो कि बड़ी कैंडल है, सेकंड वाली कैंडल जो कि छोटी है उसकी वॉल्यूम ज़्यादा रहेंगी। अब ये एक तरह का प्रेशर क्रिएट करेगी जो कि ऑलरेडी आप लोगों को मालूम ही है। ओके, अब मान लीजिए कि प्राइस ने बाहर की तरफ ब्रेकआउट दिया, बट ये जो ब्रेकआउट है ना ये लो वॉल्यूम के साथ हुआ। अगले दिन भी प्राइस ने एक हाई लगाया, लेकिन ये वाला भी जो हाई है ना ये कुछ बहुत बड़ा हाई नहीं है, एक मिनिमम सी कैंडल बनी है जो कि रिजेक्शन के साथ में, एक जिसको हम बोल सकते हैं काफ़ी वीक कैंडल, और इसकी भी जो वॉल्यूम्स हैं ये कम है। अब अगर आप रीड करो ना तो आपको इन चार कैंडल्स के अंदर पूरी स्टोरी समझ में आ जाएगी। आप एक एक करके इसको कोरिलेट करो, कहानी नहीं बनानी है कि कुछ भी उल्टी सीधी कहानी बना ली। आप देखो कैंडल्स बिहेव क्या कर रहे हैं और उसके आधार पर ये जज करो कि आगे होने के प्रोबेबिलिटीज़ क्या हो सकती हैं। क्या ये चीज़ हम कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो जैसे कि ये मदर कैंडल है, आपको पता है अगर प्रेशर क्रिएट हुआ है तो प्राइस बाहर की तरफ से मूव करना होगा। मूव तो हुआ बट लो वॉल्यूम के साथ इसने मूव दिखाया। यहाँ पर भी देखो अप साइड की तरफ। दूसरा, हम ये देख रहे हैं कि जो लोज हैं ये मेरे अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। सबसे पहला क्या है, लोज आर शिफ्टिंग अप। दूसरा, क्या हम लोग ये कह सकते हैं जो मदर कैंडल है हमारी, mother candle with high volume, यहाँ पर एक हमारी मदर कैंडल बनी जो कि हाई वॉल्यूम के साथ में है। तीसरा, रेंज का ब्रेकआउट तो हो रहा है बट विद लो वॉल्यूम। चौथा, फिक्स्ड फॉर्मेशन। अब समझ में आया ना, ये चार चीज़ें पैरेलल चल रही हैं, चार कैंडल्स में पूरी की पूरी एक हमें एक, एक समरी दिखाई पड़ जाती है। अब आप इसको पढ़ो कि एक मदर कैंडल का बनना, अब अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो ये ऊपर की तरफ निकल जाए, इसके अंदर इस तरह के रिजेक्शंस क्यों और वॉल्यूम्स ऐसे नीचे की तरफ क्यों गिर रही हैं। तो एक तो मदर कैंडल बनी, दूसरा मदर कैंडल्स के जो लोज हैं वो अप साइड की तरफ ब्रेक हो रहे हैं, लो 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 लो। एक तरह से दिखा तो हमको ये हाई रहा है कि यहाँ पर न्यू हाइज लग रहे हैं, यानी कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है but with low volume, range breakout with low volume. तीसरा, फिक्स्ड फॉर्मेशन। वॉल्यूम के इस फॉर्मेट को टेक्निकल लैंग्वेज में कहते हैं डिक्रीजिंग लोज। यहाँ तक क्लियर। अब प्राइस हमारा अप मूव दिखा रहा है, अब अगर हमें इसे शॉर्ट करना तो क्या करना होगा। अभी तक तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन एक चीज़ जो हम इसके अंदर देख रहे हैं कि प्राइस हमारा एक रेजिस्टेंस पर है, ओके, प्राइस हमारा ये एक रेजिस्टेंस पर है। दूसरा हम देख रहे हैं एक मदर कैंडल का ब्रेकआउट हुआ है जो कि लो लो वॉल्यूम के साथ में अप साइड की तरफ प्राइस जा रहा है। तीसरा हम देख रहे हैं कि Falling Rose बना हुआ है। यहाँ पर किसी तरह की स्ट्रांगनेस हमें दिखाई नहीं पड़ रही है। हालांकि प्राइस अगर अब बाई हो रहा है तो फिर बाई हो जाए, फिर हम नहीं करेंगे, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर बाई हम नहीं करेंगे। और जैसे ही प्राइस अपनी किसी भी एक कैंडल का लो ब्रेक करेगा, क्योंकि यहाँ जो लोज हैं ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, मेरे रेजिस्टेंस एरिया पर पहुंचने के बाद में डिक्रीजिंग लोज प्राइस कोई अगर क्रिएट करना और क्रिएशन के बाद में यहाँ अगर लोज ब्रेक हो रहे हैं तो फिर तो हम शॉर्ट ही करेंगे, बाई थोड़ी ना करेंगे। एक प्रॉपर एंट्री का कंफर्मेशन लेकर के ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा, सीधे डायरेक्ट ट्रेड एग्जीक्यूशन होगा, which is called reversal trading setup. ये समझ में आया ना? सिर्फ एक candle, only one candle that can change the way you trade. सिर्फ एक कैंडल। हमने शुरुआत में लिखा था ना, हमें अपने उस एक पॉइंट ऑफ एक्शन पर जाना है, हमें हमारी उस एक कैंडल तक जाना है, और इस एक कैंडल तक पहुंचने में जितनी मेहनत आपको करनी ना, सिर्फ इस एक कैंडल तक पहुंचने में करनी है। अगर इस कैंडल को आपने फाइंड कर लिया, अपनी मास्टर कैंडल, अपनी मास्टर कैंडल आपने फाइंड कर ली, तो आपने आधे से ज़्यादा, आधे से ज़्यादा जंग जीत ली। ट्रेड्स फिर बेहतर हो जाते हैं, अच्छे ट्रेड्स होने लगते हैं। अब इस पूरे कॉन्सेप्ट को चलिए चार्ट पर समझने की कोशिश करते हैं। अब प्राइस को समझिए, जैसे यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, high to high low to low closing से एक कैंडल फॉर्म हुई। अच्छा, कल एक ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था जिसमें काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था कि ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया कैसे, कौन से मेथड से किया। तो वो चीज़, वो मेथड अभी तक हमने पब्लिकली शेयर किया नहीं है, आई थिंक वो क्लास में ही हम डिस्कस करते हैं। इसमें एक्चुअली होता क्या है ना कि एक कैंडल का हाई हम मार्क करते हैं। अब हाई मार्क करने के बाद में हमें ये देखना होता है कि कौन सी ऐसी कैंडल है जिसने उस एक कैंडल का हाई ब्रेक किया। यहाँ पर जैसे ब्रेक हो जाएगा तो हम उसको मार्क कर लेते हैं, और अगर नहीं ब्रेक होता तो फिर हम वेट करते हैं इसके ब्रेक होने का। अदरवाइज प्राइस जब तक उस कैंडल की रेंज के अंदर रहेगा तब तक फिर हम मार्क नहीं करते, और जैसे उस कैंडल का हाई ब्रेक हो जाता है फिर हम इसको ट्रेड कर लेते हैं। तो यहाँ पर एग्जीक्यूशन का जो पॉइंट ऑफ एक्शन का जो कैंडल बनती है वो ये वाली होती है, ये वाली कैंडल, प्रीवियस कैंडल, जिस कैंडल का ब्रेकिंग कैंडल बोलते हैं। एक होता है हमारा मास्टर कैंडल। तो जो ब्रेकिंग कैंडल का हाई और लो होता है वहाँ से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। ये एक मोटा मोटा समरी है, समझ में मतलब थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि टाइम टेकिंग प्रोसेस है, काफ़ी समय लगता है इसको समझने में, समझाने में और क्लियर करने में। तो ये सिर्फ हमने इसलिए बताई कि ये जो क्वेश्चन था ना कल कि किस तरह से किस सिस्टम्स के थ्रू हमने काम किया है, तो वो high to high low to low closing का सिस्टम। फिलहाल इसको अभी हम रिमूव करते हैं। यहाँ देखो एक ये रेजिस्टेंस एरिया है अपना, ये मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। हमारे इस रेजिस्टेंस के ऊपर हो गई क्लोजिंग, ठीक है। हम इस क्लोजिंग के हाई को मार्क कर लेते हैं।
आप सिर्फ इन ब्लू लाइंस को देखना, बीच की लाइन तो हमारा एंट्री और स्टॉप लॉस है। अब ये जो मदर कैंडल है, इस मदर कैंडल, ये एक काम करते हैं, सारी लाइन्स हम रिमूव कर देते हैं। आप इस मदर कैंडल के हाई को मार्क करो। अब देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, ये एक मदर कैंडल बनी और वॉल्यूम्स को जब आप विजिबल करोगे तो देखो ये जो छोटी वाली कैंडल है ना, इसकी वॉल्यूम ज़्यादा है और बड़ी वाली कैंडल की जो वॉल्यूम है वो कम है, जो कि अभी इससे पहले हमने आपको बताया। यहाँ पर देखो प्राइस ने बाहर की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, नहीं हो पाया। फिर से देखो प्राइस ने बाहर की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, क्लोजिंग तो हुई, कैंडल तो बनी, बट कितनी एक वीक कैंडल फॉर्म हुई है। लो वॉल्यूम के साथ में प्राइस हमारा क्या कर रहा है, highs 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 and highs. देख रहे हैं ना, यहाँ पर जो मेरे हाइज हैं ये अप साइड की तरफ लगातार शिफ्ट हो रहे हैं, मतलब किसी भी कैंडल का लो अभी तक नहीं टूटा है। पहली चीज़, एक एक करके इसको अच्छी तरह से समझते हुए चलना, एक एक करके सारे सिम्टम्स को बहुत अच्छी तरह से समझते हुए चलना। दूसरा, एक मदर कैंडल का ब्रेकआउट, प्राइस अगर स्ट्रांग है तो ये ऊपर की तरफ ही निकल जाए विद हाई वॉल्यूम, ये वापस से प्राइस हमारी उस रेंज के अंदर नहीं आना चाहिए। अगर आ रहा है तो फिर क्या करने आ रहा है, जिसकी प्रोबेबिलिटीज़ पहले से थी, क्योंकि प्राइस हमारा लो वॉल्यूम के साथ में ऊपर की तरफ जा रहा था, तो चांसेस थे कि प्राइस जैसे इस वाली कैंडल का लो तोड़ करके नीचे की तरफ आएगा ना, तो मूव आपको देखने को मिलेंगे एक से एक। ये दूसरी चीज़। अच्छा, अब तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट है हमारा लाइफ टाइम हाई। इस लाइफ टाइम हाई के पास से रिजेक्शंस होने स्टार्ट हुए। जैसे ही प्राइस हमारी इस मास्टर कैंडल की रेंज के अंदर आएगा, हम ट्रेड अपने एग्जीक्यूट कर देंगे। तो देख रहे हैं ना, पूरी इस एनालिसिस के बाद में हमने अपनी एक मास्टर कैंडल निकाली। मास्टर कैंडल निकालने के बाद में अब लोअर टाइम फ्रेम पर आओ, आप अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लो। फाइव मिनट्स पर जब आप आओगे ना, तो फाइव मिनट्स पर आपको यहाँ पर कंसोलिडेशन दिखाई पड़ेगा कि प्राइस नीचे की तरफ आया, रुका है, चलो ठीक है, एंट्री वगैरह तो मिली, फिर प्राइस सीधे नीचे की तरफ चला गया। अभी भी हम वेट करें, निकले नहीं है बाहर। सो इसको और लोअर टाइम फ्रेम पर जब देखोगे ना, थ्री मिनट का टाइम फ्रेम कम ही यूज़ करना, हम रिकमेंड नहीं करते थ्री मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करने के लिए। सो यहाँ पर देखो आपको कुछ स्विंग्स दिखाई पड़ेंगे और इन स्विंग्स ने ही हमारी हेल्प की हमारे एंट्रीज के एग्जीक्यूशंस में। लोज लोज लोज, ये, ये हमारा एंट्री का पॉइंट बना। यहाँ पर हमने वॉल्यूम के साथ में अपने कंफर्मेशंस लिए एंड इस जगह पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर दिए। ये अपना ओवरऑल एनालिसिस का सेटअप था आज का। आई होप कि अच्छी तरह से पूरा क्लियर हुआ होगा आपको। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाओ या लोअर टाइम फ्रेम पर या वॉल्यूम्स को देखो। देखिए ये बड़ी सी कैंडल है, ये वाली कैंडल, यहाँ पर देखो कितनी सारी जो वॉल्यूम्स हैं इस वाली कैंडल के अंदर इसने ब्रेकआउट दिखाया। यहाँ पर देखो ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट, ये वाला ब्रेकआउट, और यहाँ से तो ये नीचे ही चला गया।
फिर से ये एक कैंडल बन गए और इसके अंदर जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स थे वो ये वाले थे। यहाँ पर भी देखिए कितनी सारी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं। एंट्रीज के बहुत प्यारे और बहुत अच्छे क्लियर कट साइन थे। आप इस तरह से कोई भी स्टॉक उठाओ, उस एक कैंडल तक पहुंचने की कोशिश करो जो कि आपकी मास्टर कैंडल बन सकती है, जो कि आपका पॉइंट ऑफ एक्शन निकालने में आपकी हेल्प कर सकती है। बाकी लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग तो बहुत ज़्यादा आसान होती है, बहुत ज़्यादा आसान होती है। बस ये ट्राई करो कि शॉर्टकट से बचो, क्योंकि दुनिया उसी की तरफ भाग रही है। जिसको देखो वो ऑप्शन की तरफ भाग रहा है और सब सब लोग नुकसान कर रहे हैं, ज़्यादातर लोग नुकसान कर रहे हैं। कुछ कर चुके हैं, कुछ तैयारी में हैं। हज़ारों ऑप्शन करके बर्बाद हो चुके हैं, अभी लाखों तैयार भी हैं। सबसे पहला आपको ऑप्शन नहीं, बहुत बड़ी मार्केट है, ये बहुत ब्रॉड मार्केट है। यहाँ पर ऑप्शंस ट्रेडिंग से अच्छे अच्छे ट्रेड्स के सेटअप्स हैं जहाँ पर मोटा पैसा बनेगा। लेकिन अगर आप बिना प्राइस एक्शन को पढ़े, बिना वॉल्यूम्स को समझे, बिना साइकोलॉजी को समझे, बिना रीडिंग्स को समझे, बिना पॉइंट ऑफ एक्शन को समझे, बिना अपनी मास्टर कैंडल को समझे, बिना एंट्री के कन्फर्मेशन को समझे, बिना ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन को समझे, विदाउट मैनेजमेंट को समझे अगर आप काम करने जाओगे ना, तो आपसे हो कुछ नहीं पाएगा। खाली थोड़े दिन आप उछल कूद करोगे और फिर मार्केट से पता नहीं कहाँ गायब हो जाओगे। आसमान में जैसे धुआं गायब हो जाता है ना, वैसे ही आप भी गायब हो जाओगे। सही प्रोसेस में आओ, थोड़ा थोड़ा सही कंसिस्टेंट वे में पैसा निकालो। मतलब दिन का तीन हज़ार, चार हज़ार, दो हज़ार रुपये निकाल के ले जाओ। ऐसा नहीं कि एक हफ्ते दो हफ्ते, आप तीन तीन चार चार हज़ार रुपये करीब डेढ़ दो साल तक रोज़ मार्केट से निकाल के लेकर के जाओ। अगर डेढ़ साल तक कंसिस्टेंट आपने निकाल लिया ये पैसा, तो मार्केट से इतना पैसा बना दोगे ना आप, जिसका कोई जवाब नहीं है। लेकिन एक महीने बनाने के बाद में पैसा लोगों को लगता है कि नहीं और कैपिटल, चलो लोन ले लेते हैं और पैसा डाल देते हैं इसके अंदर, हमें और मोटा पैसा मिल जाएगा। उसकी था नहीं है। लोगों को लगता है ना कि तीन हज़ार कमा रहे हो तो फिर हम छः भी कमा सकते हैं, छः कमा रहे तो बारह भी कमा सकते हैं। ये जो बढ़ने की प्रवृत्ति होती है ना, तीन हज़ार पर सुकून नहीं है, उनको छः भी चाहिए, क्योंकि तीन पर नहीं रुक पाए तो उनको छः चाहिए। अभी छः पर भी वो रुक नहीं पाएंगे, उनको बारह चाहिए। अब क्योंकि छः पर नहीं रुक पाए थे तो बारह पर भी वो कैसे रुक जाएंगे? बारह का चौबीस, चौबीस का अड़तालीस, कुछ नहीं होता। फिर तीन ही हज़ार ले जाओ, कंसिस्टेंट वे में बना करके लेकर के जाओ। मार्केट से पैसा है उससे अपनी कैपिटल बनाओ। बैंक वैंक से पैसा लेकर के कैपिटल बनाओगे तो ना घर के रहोगे ना घाट के रहोगे। तो जितना जेब अलाउ कर रही है, जितना पॉकेट अलाउ कर रही है, एक सही डायरेक्शन में बस पढ़ाई लिखाई अपनी सही रखो, एक सही पेशेंस के साथ काम करो, है ना। अब हम यहाँ से निकलेंगे थोड़ी ना, कितने ही लोग होंगे जो निकलने की फिराक में होंगे, जो निकल चुके होंगे। हमें नहीं निकलना है, हमें या तो हमारा टारगेट या स्टॉप लॉस चाहिए, हम बीच में निकलेंगे नहीं, हम नहीं निकलते बीच में, है ना। यहाँ पे जिस तरह के वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स हमें दिखाई पड़ रहे हैं ना, अभी शायद आपको समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन अभी देखना, हम सिर्फ एक लाइन पिच करेंगे और आपको समझ में आ जाएगा। ये ये देखिए, यहाँ पर देख रहे हो ना, कुछ कुछ समय में यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, यहाँ पर भी हो रहे हैं। और आप देखोगे कि जो भी कैंडल ब्रेकआउट करी वो रेड वॉल्यूम्स ही हैं। सिर्फ दो या तीन ही कैंडल बनेगी और हमारा टारगेट हमको मिल जाएगा। अगर ये नीचे की तरफ गया तो।
कंसोलिडेट ही करता रहा, साइडवेज रहा, तो फिर तो कोई बात नहीं। अभी टाइम ही कितना हुआ है, दो बजा है, अभी काफ़ी समय है, हम वेट करेंगे। ओके, सो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है एक बार देख लेते हैं। करीब इलेवन थाउजेंड उतना ही है जितना तो शुरुआत में था, क्योंकि प्राइस अभी उसी जगह पर कंसोलिडेट कर रहा है। मे बी चांस है अभी तो थोड़ा सा और डाउन साइड की तरफ आना चाहिए इसको, सात आठ रुपये तो और दस रुपये तक करीब कम से कम भी अगर गिरना चाहिए तो दस रुपये के आसपास तो उसका मूव आना चाहिए, जिस हिसाब का भी मूव हो रहा है। फिलहाल इलेवन थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट इस वक्त का चल रहा है एंड होल्ड करेंगे। अभी हमने जैसा कहा कि एग्जिट तो नहीं ही करेंगे, अब या तो हम ब्रोकर निकालेगा या तो फिर हमको हमारा टारगेट पॉइंट निकालेगा, सो बीच में नहीं निकलेंगे। एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चाहो तो उसको ज्वाइन कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम ट्रेड्स नहीं कर पाते हैं या फिर यूट्यूब पर एक्टिव नहीं हो पाते, तो ग्रुप में हम वो चीज़ें अपडेट कर देते हैं। पहले तो हम कॉल्स वगैरह भी दिया करते तो डायरेक्ट कॉल होती थी कि बाई कर दो या फिर सेल कर दो, लेकिन अब वो चीज़ें नहीं कर सकते बिकॉज सेबी के रेगुलेशंस की वजह से अभी वो इनलीगल है एक तरह का। कुछ दिन पहले भी हमने एक शॉर्ट वीडियो डाला था जिसमें हम लोग करीब वन मंथ का चैलेंज लेते हैं। कैपिटल कितनी यूज़ होनी वो एक महीने पहले हम डिसाइड कर लेंगे, हमारा रिस्क, हम कौन से सेटअप के ऊपर काम करेंगे, क्योंकि एक महीने तक लगातार हम एक ही सेटअप के ऊपर काम करेंगे, उसको चेंज नहीं करेंगे। ये हमने उस शॉर्ट वीडियो में बताया था कि पूरे एक महीने का अपना सेटअप बनाओ, एक महीने का टारगेट सेट करो कि हमें इतने ट्रेड्स करने और इस सेटअप के ऊपर काम करना है, रिस्क और मनी मैनेजमेंट ये रहेगा। जो चीज़ें पहले डिसाइड कर लो तो फिर लाइव मार्केट में उसी के ऊपर फिक्स रहो, लाइव मार्केट में उसको चेंज मत करो। आप देखना कि आपको अपने बिहेवियर में चेंजेस नज़र आने लगेंगे। लाइव मार्केट में जिस तरह से आप रिएक्ट करो ना, उन रिएक्शंस के ऊपर फिर चेंजेस आने लगेंगे। कुछ नया काम मत करो, कुछ रूल्स लिख लो, रूल्स के अकॉर्डिंग ही वहाँ पर आपको एक्ट करना है। कोई ऐसा काम ही नहीं करना जिसके के लिए आपने पहले प्रिपरेशन ही नहीं की है। आपने देखा है कि हम अपना फ़ोन उठाते हैं, कई बार सबके साथ अक्सर होता होगा कि वो अपना फ़ोन उठा रहा है, उठाया किसी काम से, लेकिन अगर गलती से कहीं आपने सोशल मीडिया साइट्स ओपन कर दी, इंस्टाग्राम, यूट्यूब वगैरह ओपन कर दिया, तो ऐसे ऐसे आपको वीडियोस मिलेंगे कि आप उसमें खो जाओगे। काम दो ही मिनट का था, बट अब मोबाइल चलाते चलाते वो एक घंटे और दो घंटे हो गए, पता ही नहीं चला समय कहाँ पर चला गया। बिल्कुल ऐसा ही होता है अपने मार्केट के अंदर। हमें क्या करना है, मार्केट खुलने से पहले हमें सब अच्छे से पता रहता है, लेकिन जैसे ही मार्केट खुलती है हम खो जाते हैं। जैसे सोशल मीडिया में स्क्रॉल करते करते खो गए, वैसे यहाँ पर भी स्टॉक्स और उनके सेटअप्स को स्क्रॉल करते करते खो गए। अब क्या करना है ये याद आता है हमको मार्केट क्लोज हो जाने के बाद। ड्यूरिंग द मार्केट हम कुछ भी कर रहे थे, कुछ भी देख रहे थे। इन हरकतों से बचो ना, बहुत अच्छी तरह से आपकी एनर्जी भी बचेगी और अच्छा खासा काम कर पाओगे।